नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं SL swami आज आपको उन क्वेश्चनों का सामना जो आप कर रहे हैं कि सर सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, कितनी नंबर आने पर सिलेक्शन होगा, सर हमने हमारा पेपर इतने लेवल का हो गया है, सर हमारे नंबर इतने आ गए, उन सभी डाउट्स को, उन सभी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए ये वीडियो लेकर आया हूं दोस्तों। और इस वीडियो के अंदर जो मैं बात बताऊंगा वो एक एक शब्द आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए, ज्यादातर स्टूडेंट्स ने जो मैंने पहले Cut-off का डाला था 29 जनवरी के बाद वाला जो Cut-off का, उसके बाद में लगातार बच्चों के कमेंट आए। आप कमेंट भी नीचे पढ़ पा रहे हैं, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर मेरे 260 आ रहे हैं, सर मेरे 270 आ रहे हैं, मेरे 240 आ रहे हैं, मेरे 220 आ रहे हैं। तो आज मैं आपको कंफ्यूजन से बिल्कुल दूर कर रहा हूं दोस्तों। ये कंफ्यूजन निकाल दीजिए और वास्तविकता का सामना कीजिए कि वास्तव में आरपीएससी की Cut-off कितनी जाती है, कितनी गई है पहले Cut-off, क्योंकि प्रतियोगी तो हमेशा ही काफी भीड़ होती है दोस्तों और बहुत अच्छी तैयारी करता है प्रतियोगी, काफी लंबे समय से पढ़ाई करता है और बहुत अच्छी तैयारी करके आरपीएससी का सामना करता है। उसमें कुछ गड़बड़ भी होती है, जो आपको पता है कि गड़बड़ तो होती ही है, थोड़ी बहुत, ज्यादा नहीं होती, थोड़ी बहुत। हम उम्मीद करते हैं कि अब की बार ऐसी गड़बड़ नहीं हुई हो, या जो हुई थी वो दोस्तों बड़े लेवल पर नहीं हुई हो, पकड़ में आ गई हो, ऐसी उम्मीद हम करते हैं। तो 99% हम बात करेंगे ईमानदारी से होने वाले आरपीएससी के पेपर की, जिसके अंदर पिछली जो Cut-off है वो दोनों Cut-off की और दोनों जो आरपीएससी की 2018-20 की जो एग्जाम लगी थी उसमें जो Cut-off गई थी, एक बार वो Cut-off देखिए आप, Cut-off देखिए दोस्तों कितनी Cut-off गई हुई है, देखिए आपके सामने है Cut-off, दोनों Cut-off देखिए। पहली Cut-off की मैं बात कर रहा हूं general education science second grade, general education science second grade दोस्तों, इसमें क्या Cut-off रही है, तो ये वैसे तो हम बात भी कर चुके हैं, लेकिन एक बार मैं ये इसलिए कर रहा हूं क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको विश्वास नहीं है कि सर इतनी Cut-off थोड़ी जा सकती है। अरे भाई, हमने आरपीएससी की एग्जाम दी है, हमने आरपीएससी की एग्जाम दी है, उत्तीर्ण की है, अच्छी रैंक आई है मेरी खुद की 2018 में, और इसी Cut-off से मैं नौकरी कर रहा हूं आरपीएससी में। आरपीएससी की इस Cut-off से मैं नौकरी कर रहा हूं, मैंने आरपीएससी फाइट की है पिछली एग्जाम, और इस Cut-off से भी दोस्तों मैंने आरपीएससी फाइट की है, बहुत अच्छी रैंक आई है। ये Sanskrit education science second grade है। अब पदों की हम बात करें तो पद कितने थे, तो आप सबको पता है दोस्तों कि ये जनरल एजुकेशन के जो पद थे वो लगभग 1180 या 90 इतने पद थे, 1200 के लगभग थे, थोड़े दो चार पद कम होंगे लेकिन 1200 के लगभग पदों की ये भर्ती थी, विज्ञान के पदों की। और इसके अंदर 96 के लगभग यानी 100 के आसपास पद थे दोस्तों, 100 के आसपास। और जब 100 के आसपास पद है तो Cut-off कितनी जा रही है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि कई बार हम क्या सोचते हैं कि पद खूब सारे हैं तो Cut-off उस हिसाब से जाती है और कम है तो Cut-off ज्यादा जाती है। तो ये Cut-off देखिए संस्कृत एजुकेशन की, संस्कृत एजुकेशन की दोस्तों Cut-off आपके सामने है, आपके सामने है। मैं बिल्कुल भी बिल्कुल भी आपको किसी प्रकार से भ्रमित नहीं कर रहा हूं।
बिल्कुल भी भ्रमित नहीं कर रहा हूं, मैं वास्तविकता की बात कर रहा हूं कि संस्कृत के अंदर हमारी साइंस सेकंड ग्रेड की Cut-off कितनी रही है। ये देखिए 2018 की ये भर्ती है दोस्तों, और 2020 के अंदर ये एग्जाम होती है। ये भी 2018 की भर्ती है और 2020 में एग्जाम होती है। यह है सामान्य एजुकेशन दोस्तों, सामान्य सामान्य एजुकेशन, जनरल एजुकेशन का पेपर है ये, और ये पेपर है दोस्तों संस्कृत एजुकेशन का पेपर। अभी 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 कुछ विद्यार्थी संस्कृत एजुकेशन सेकंड ग्रेड विज्ञान का पेपर दे रहे हैं, वो भी ये वीडियो देखें और तुलना करें कि Cut-off कितनी जाती है, कितनी जाती है दोस्तों। तो देखिए आप तुलना करिए, जनरल की Cut-off है दोस्तों दो सौ सैंतालीस पॉइंट चौंतीस जनरल की Cut-off, और इसमें ये कैटेगरी आ गई, देख लीजिए कैटेगरी 245 107 कैटेगरी है। अब ये ओबीसी देखिए एक बार, क्योंकि सबसे ज्यादा भीड़ होती है जनरल और ओबीसी में, जनरल और ओबीसी की भीड़ सबसे ज्यादा है। तो सबसे पहले हम बात करें जनरल और ओबीसी की। ओबीसी में देखिए दोस्तों, ओबीसी में देखिए Cut-off 240 Cut-off है, 240 ओबीसी जनरल, ओबीसी जनरल की Cut-off है 240। याद रखो जब पद कितने हैं 96, पोस्ट 96, और पेपर बिल्कुल लगभग मिलता जुलता, लगभग मिलता जुलता। हाँ ये आप जरूर कह सकते हो कि इससे ये पेपर बिल्कुल हल्का नहीं था, टफ पेपर था ये भी। देखिए टफ पेपर था ये मैं मानता हूं, क्योंकि मैंने खुद ने एग्जाम दी है। biology भी टफ थी, फिजिक्स भी टफ थी, और केमिस्ट्री ऐसी थी कि अब की बार जो हुई है उससे थोड़ी आसान थी। 2023 के अंदर जो 29 जनवरी वाला आप जीके का पेपर दे चुके हो, इस जीके के पेपर के बाद की हम बात कर रहे हैं, 29 जनवरी 2023 के बाद की बात कर रहे हैं कि 29 जनवरी 2023 के बाद में जो दोनों पेपरों की तुलना करेंगे तो तुलना करेंगे तो ये 2018 से तुलना कर रहे हैं हम। इस वाले पेपर की जो केमिस्ट्री है, अब वाले पेपर की, वो बहुत कठिन है दोस्तों, केमिस्ट्री बहुत कठिन है और फिजिक्स बहुत कठिन है और biology बिल्कुल कठिन है। तो तुलनात्मक रूप से ये दोनों 2018 वाले पेपर हैं, ये मिलते जुलते थे, यानी इनका जो लेवल था दोस्तों, लेवल वो बिल्कुल ही बराबर था। जितना टफ पेपर ये था उतना ही टफ पेपर ये है। इसके अंदर पद है 96 और इसके अंदर है पद लगभग 1200 दोस्तों, लगभग 1200, 1180 या 90 थे, 1200 के लगभग पद है। अब 96 पदों की ओबीसी की Cut-off कितनी जा रही है, 240 जा रही है। अब आप में से कुछ लोग ऐसे कहेंगे कि सर इतनी कम Cut-off क्यों, क्यों इतनी कम Cut-off? क्योंकि मेरे तो 270 आ रहे थे, मेरे तो 290 आ रहे थे, मेरे तो 310 आ रहे थे। तो देखिए टॉपर्स होते हैं ना दोस्तों, जो टॉपर्स उनके 40 नंबर भी ज्यादा आते हैं, 50 भी आते हैं, 60 भी आते हैं, 70 भी आते हैं, क्योंकि वो टॉपर है। और टॉपर तो आपके मेरिट वाला बच्चा है, जीनियस बच्चा है। ऐसे बच्चे 5, 10, 15, 20 हो सकते हैं जो Cut-off से 50 नंबर ज्यादा होते हैं, 60 नंबर ज्यादा होते हैं, 70 नंबर ज्यादा होते हैं। और जब हम इन टॉपर्स को निकाल देते हैं तो जो Cut-off आती है वो Cut-off देखिए 240 है। OBC general, OBC general, OBC के अंदर जो मेल की है 240 और दोस्तों जो फीमेल है वो 237।
और बाकी कैटेगरी आप देख लीजिए, एक अनडिसाइडेड है, Cut-off बच्चों के बैठने के हिसाब से है। तो मोटी मोटी बात करें जनरल की, जनरल की Cut-off दोस्तों दो सौ सैंतालीस, ओबीसी की Cut-off 240, सात नंबर का लगभग गैप है। अब आ जाओ आपकी कैटेगरी, आपकी कैटेगरी के अंदर लोगे तो एससी की जनरल Cut-off कितनी है 205, और जो नेक्स्ट फीमेल है उसकी एक सौ सत्तासी, एसटी की Cut-off एक सौ चौहत्तर। दोस्तों देखिए कितना अंतर है, 205 और एक सौ चौहत्तर। देखो एससी और एसटी में भी कितना डिफरेंस है, एससी एसटी में देखो दोस्तों आपके सामने कितना डिफरेंस है, एससी की 205 और एसटी की एक सौ चौहत्तर। तो ये डिपेंड करता है पेपर के लेवल पर, आपका पेपर किस लेवल का आया है। आप कभी भी Cut-off को, कभी भी Cut-off को दोस्तों किसी चीज से जोड़ने का प्रयास नहीं करें। Cut-off उस बच्चे को पता है जो परीक्षा हॉल में बैठकर आया है, जिसने एग्जाम दी है और जिसने तैयारी की है, उस बच्चे को सबसे ज्यादा पता है। क्योंकि हम यहाँ यूट्यूब पर आकर बातें कर लेते हैं, लेकिन क्या हमने एग्जाम दी है, क्या आरपीएससी का प्रेशर वहन किया है, क्या प्रिपरेशन करने के बाद आरपीएससी के पेपर को अटेम्प्ट किया है, वो चीज सबसे महत्वपूर्ण है। तो उस बच्चे से पूछोगे तो वो कहेगा कि Cut-off ज्यादा नहीं जाती। और Cut-off देख लीजिए एससी और एसटी के अंदर कितना डिफरेंस है। अब आपके पास ओबीसी ले लीजिए दोस्तों, ओबीसी, ओबीसी की Cut-off कितनी है 212, देख लीजिए 212 जा रही है और ये एक सौ बानवे जा रही है। अब कैटेगरी का तो डिपेंड करता है दोस्तों, कैटेगरी डिपेंड करती है बैठने वाले कैंडिडेट्स पर, कितनी तैयारी के बच्चे बैठते हैं उनके अनुसार ये बाकी कैटेगरी चली जाती है। हमारी जो सामान्य एजुकेशन की Cut-off है वो सामान्य एजुकेशन की Cut-off वापस बता देता हूं 228, और ये कितनी है दोस्तों 240। देख लीजिए आपके सामने है जनरल की दो सौ सैंतालीस, दो सौ सैंतालीस दोस्तों, और दो सौ सैंतालीस, और ये कितनी है 228। यानी आप सीधा सीधा सा इसका डिफरेंस देखें दोस्तों, डिफरेंस तो लगभग कितना है दोस्तों, लगभग है आपका 19 नंबर, 19-20 नंबर। पदों का अंतर देख लीजिए, लगभग 1200 पद, 1180 या 90 पद थे, तो लगभग 1200 पद और लगभग 100 पद, 100 पद, 100 पदों की, लगभग 100 पदों की Cut-off कितनी है दो सौ सैंतालीस, और 1200 पदों की Cut-off कितनी है दो सौ, दोस्तों दो सौ अट्ठाईस। तो आप यूं मान के चलिए Cut-off का जो अंतर है वो पदों की संख्या और पेपर का लेवल, इन दोनों पर डिपेंड करती है। यहां Cut-off में बहुत ज्यादा फर्क नहीं आता है, क्योंकि पद भले ही आपके सौ ही हो, लेकिन एक Cut-off की लिमिट होती है, 10, 15, 20 बच्चों की बहुत अच्छी नंबर्स आ सकते हैं, लेकिन 50 से ऊपर चलेंगे तो जो कैटेगरी वाले, जो सिलेक्शन वाले बच्चे हैं उनका लेवल बराबर से आता जाता है, और जैसे जैसे ऊपर बढ़ेंगे लेवल एक बराबर से आता जाता है, और जैसे जैसे बढ़ेंगे लेवल यहां तक पहुंच जाता है। तो जनरल की 228 और जनरल की दो सौ सैंतालीस, ओबीसी की तुलना कर लो आप, ओबीसी की, ओबीसी की यहां Cut-off कितनी है रे भाई 240, ओबीसी 240, और यहां ओबीसी की Cut-off कितनी है 220, 240, और यहां कितनी है दोस्तों 220, 220, यानी यहां कितने का डिफरेंस आ गया, लगभग 20 नंबर का, लगभग 20 का। तो Cut-off अब की बार की Cut-off कितनी रहेगी ये भी मेरे से पूछ लेना कितनी रहेगी। ये 220 240 लगभग 20 नंबर का अंतर है ओबीसी में। बाकी कैटेगरी आप तुलना कर सकते हैं, आपके सामने है। तो पद जब 100 है और Cut-off आपकी कितनी जा रही है, 20 नंबर 22 नंबर ज्यादा। पद जब आपके 1200 है तो Cut-off कितनी जा रही है, लगभग 20 नंबर का गैप है और पेपर का लेवल बिल्कुल सेम है। तो आप यूं मान सकते हैं कि देख लीजिए 1100 जो आप निकालेंगे तो लगभग 1100 बच्चे, लगभग 1100 बच्चे कितने नंबर में सिमट रहे हैं, कितने नंबर में सिमट रहे हैं, लगभग 1100 बच्चे सिमट रहे हैं आपके 20 नंबर, 20 मार्क्स, 20 मार्क्स। जब 1100 पद ज्यादा है तो आपका अंतर कितना आया Cut-off का, 20 मार्क्स का लगभग, लगभग। और अब की बार की जो Cut-off मैंने आपको बता चुका हूं पहले, अब की बार की जो Cut-off मैं बता चुका हूं दोस्तों, अब की बार की जो जनरल की Cut-off देख लीजिए, ये पिछली बार की 228 है और अब की बार की देख लीजिए, अब की बार की जनरल की Cut-off देख लीजिए, अब की बार की जनरल की Cut-off मैंने जो बता दी पिछले वीडियो में वही रहेगी दोस्तों। और मैंने वीडियो में कितनी बताई है, 210 से 215, यानी अब की बार की जो Cut-off है वो 210 से 215। अब बच्चे ये कहेंगे कि सर इतना तो नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता भाई, क्यों नहीं हो सकता भाई? ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है आपके सामने, क्या है ये, क्यों नहीं हो सकता? बच्चे इसलिए लिए कह रहे थे, मेरा विश्वास करिए, मैं खुद आरपीएससी फाइट किए 3 एग्जाम, 2018 के 3 एग्जाम मैंने फाइट किए हैं। बच्चे इस Cut-off को बता रहे थे 300 जाएगी, 280 जाएगी, 270 जाएगी, और हमने यही कहा था 220 से 230 जाएगी, और 220 से 230 के बीच गई है Cut-off. और मैं फिर कह रहा हूं कि कहने से कुछ नहीं होता, जो टॉपर बच्चे हैं वो 10, 20, 50, 60 होते हैं, इससे ज्यादा नहीं, मैक्सिमम 100 मान लो, जिनके 260 हैं, 270 हैं, 280 हैं। बाकी जो लेवल है वो लेवल आपका इसी लेवल पे आएगा दोस्तों, इसी लेवल पे आएगा। जनरल की Cut-off 210 से 215, ओबीसी की Cut-off दोस्तों 205 से 210, और आपकी जो एससी की Cut-off है वो एससी की Cut-off देख लीजिए, एससी की Cut-off यहां कितनी थी, एक सौ छियानवे, एक सौ छियानवे थी। लेकिन अब की बार क्या हुआ दोस्तों, अब की बार क्या हुआ, अब की बार 40% का रूल है, इस Cut-off में 40% का बिल्कुल भी कोई रोल नहीं था। तो आप यूं कहोगे कि ये जो Cut-off है, ये Cut-off किसकी है, 40% और 35%। इस Cut-off के अंदर कुछ बच्चे ऐसे थे जिनके अंदर सब्जेक्ट के अंदर बहुत अच्छे मार्क्स थे, लेकिन जीके में उनके 40% भी नहीं थे। कुछ बच्चे ऐसे थे जिनके जीके के अंदर खूब अच्छे मार्क्स थे, लेकिन सब्जेक्ट में 40% भी नहीं थे। तो आप कम से कम चार पांच नंबरों का, चार पांच जो नंबर है इनका सीधा सीधा सा गैप तो ये 40% और 35% से ले लीजिए, 5 नंबर तो ये सीधा सीधा सा फर्क पड़ेगा किसका, इस कंडीशन का, 4-5 नंबर।
इसके अलावा इसके अलावा पेपर का लेवल, पेपर का लेवल तो यहां आपकी जो एससी की Cut-off है, एससी की Cut-off जिसके दोस्तों 35% आ चुके हैं, एसटी की Cut-off जिसके दोस्तों 40% आ चुके हैं, वो 100% सेलेक्ट समझे दोस्तों, 100% सेलेक्ट। और ये मैं नहीं कह रहा दोस्तों, ये पुरानी पेपरों के रिकॉर्ड कह रहे हैं। क्या इन पेपरों के अंदर, क्या इन पेपरों के अंदर बच्चे नहीं बैठे थे क्या? क्या ये परीक्षा बिना पढ़ने वालों ने दी थी क्या? सब पढ़ने वाले थे, जीनियस थे और खूब लंबी लंबी तैयारी की हुई थी, सबने दी थी एग्जाम। फिर इनकी Cut-off भाई कम क्यों रह रही है? इनसे ज्यादा, इनसे, इनसे दोस्तों, इनसे तुलना करो, तुलना कम नम, कम जाने की, कम जाने का कारण क्या कारण है दोस्तों, क्या कारण है? कारण बताता हूं आपको, बहुत बड़ा कारण, बहुत बड़ा कारण बताता हूं। जो बच्चों ने एग्जाम दी है, जो खुद परीक्षा देकर आए हैं, वो ध्यान से इस बात को समझने का प्रयास करें। रसायन और भौतिक, रसायन और भौतिक विज्ञान, रसायन और भौतिक विज्ञान दोस्तों पिछली बार की तुलना में, पिछली बार की तुलना में बहुत कठिनाई है, बहुत हार्ड है, बहुत हार्ड है दोस्तों, बहुत हार्ड है। ओके, तो रसायन विज्ञान और भौतिक विज्ञान पिछली बार की तुलना में बहुत हार्ड है। और biology, biology बिल्कुल आसान नहीं है दोस्तों, biology ये भी पिछली बार की तुलना में आसान नहीं है, ये भी पिछली बार की तुलना में हार्ड है। और इतनी हार्ड है कि मेरे बहुत सारे मिलने वाले, बहुत सारे मिलने वाले, बहुत सारे पढ़ने वाले स्टूडेंट से मैंने बात की है, जिन्होंने पिछली बार, पिछली बार आरपीएससी, पिछली बार आरपीएससी दो गुना में, दो गुना में क्या करवाई थी, काउंसलिंग करवाई थी। और अब की बार उनके दोस्तों, अब की बार उनके इनमें, इनमें 40% नहीं आ रहे, 40% नहीं आ रहे, मैं सच कह रहा हूं, 40% नहीं आ रहे, बहुत सारे ऐसे हैं। और आपके मिलने वाले भी होंगे, आप उनसे पूछना 40% नहीं आ रहे। सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम क्रिएट करता है वो एक वर्ग करता है, एक वर्ग। और वो वर्ग कौन सा है? वो वर्ग है जो अपने पेपर को, जो अपने पेपर को दोस्तों नहीं मिलाता, अपने पेपर को आंसर की से नहीं मिलाता, आंसर की से नहीं मिलाता। और वो कहते रहते हैं, कहते रहते हैं, क्या कहते रहते हैं, बहुत लंबी लंबी फेंकते हैं। वो कहते हैं मेरे इतने नंबर आ रहे हैं, मेरे इतने नंबर आ रहे हैं। आंसर किसे नहीं मिलाएगा, वो कहेगा, और वो कहेगा मेरे 260 आ रहे हैं, वो कहेगा मेरे 270 आ रहे हैं, वो कहेगा 300 आ रहे हैं। एक वर्ग, एक वर्ग के बच्चे, अब वो वर्ग कोई सा भी हो सकता है, या तो उसने बेचारे ने बहुत ज्यादा मेहनत की है, और अब उसका दिल नहीं कर रहा कि वो पेपर को आंसर किसे मिला ले, क्योंकि पढ़ाई बहुत मुश्किल से होती है। एक विद्यार्थी या एक शिक्षक बनने का सपना जब हम देखते हैं तो बहुत समस्याएं आती हैं, बहुत पैसे खर्च होते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, बहुत सारा त्याग होता है। तो ये दिल कभी ये नहीं कहता कि मेरे कम नंबर आ रहे हैं, कभी नहीं कहता। वो कहते हैं मेरे नंबर इतने आ रहे हैं। इस वजह से जिनके आ रहे हैं, जिनके नंबर आ रहे हैं, वो बेचारे क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज होते हैं। वो कंफ्यूज होते हैं कि सर इतने बच्चों के इतने बच्चों के इतने नंबर आ रहे हैं, आप इतनी कम Cut-off क्यों बता रहे हो, Cut-off तो ज्यादा जाएगी। आप कोई आरपीएससी के अध्यक्ष हो क्या, आपको कोई सपना आता है क्या, ऐसे सवाल करेंगे और कर रहे हैं बच्चे। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, मैं फिर कह रहा हूं दोस्तों कि आपकी जो Cut-off है, आपकी Cut-off जनरल की 210 से 215, ओबीसी की 205 से 210 और एससी एसटी में जिन्होंने 35% और 40% नंबर ला चुके हैं वो पक्का टीचर है, 100% टीचर है। बस एक परसेंट, एक परसेंट खतरा मैं पहले भी बता चुका हूं, एक परसेंट खतरा मैं पहले भी बता चुका हूं। उस खतरे को निकालोगे तो निन्यानवे परसेंट चांस है, ये ये निन्यानवे परसेंट चांस है। एक परसेंट खतरा कौन सा है कि हमारी परीक्षा पारदर्शी हुई हो, हमें किसी भी प्रकार का जो बड़े लेवल पर खतरा हुआ है पेपर आउट होने का वो नहीं हुआ हो और सब बच्चों ने ईमानदारी से परीक्षा दी हो, तो Cut-off यही रहने वाली है। और आप यदि इस कैटेगरी में आ चुके हैं तो आपको क्या करना है वो आपको बता देता हूं, आपको क्या करना है वो बता देता हूं, समय का थोड़ा अभाव है। यदि आपके मेरे बताए अनुसार मार्क्स आ रहे हैं, मार्क्स आ रहे हैं, मेरे बताए बताए अनुसार मार्क्स आ रहे हैं, तो आपको सबसे जरूरी है शांत रहना। आपको बिल्कुल शांत रहना है, खामोश रहना है और खामोश रहकर आपकी अगली तैयारी, अगली तैयारी के ऊपर फोकस करना है। अगली तैयारी जैसे मान लीजिए कोई रीट की कर रहा है, कोई मान लीजिए सेकंड ग्रेड संस्कृत एजुकेशन की कर रहा है, तो दोस्तों शांत रहकर इस पर पूरा 100% फोकस कर दो, 100% फोकस कर दो आप, क्योंकि नौकरी जरूरी है, बेरोजगारी का दौर है, बेरोजगारी का दौर है, नौकरी जरूरी है। आपकी पहचान आपकी नौकरी से ही होगी, आपके माता पिता और आपके सपने आपकी नौकरी से ही पूरा होंगे। आप शांत रहो, रहो और इसको फोकस करो। और, और क्या करना है, और आपको क्या करना है, और आपको किसी से बहस नहीं करनी है, आपको बहस नहीं करनी, बहस नहीं करनी। यदि आपका कोई दोस्त कहे, यदि आपका कोई रिश्तेदार कहे, यदि आपका कोई मिलने वाला कहे कि ये गुरुजी तो बिल्कुल फेंकालोजी कर रहे हैं या गुरुजी तो बिल्कुल यही कर रहे हैं वो ही कर रहे हैं, तो उससे कह दो भाई तूने आरपीएससी की कितनी परीक्षाएं दी हैं, और उसको केमिस्ट्री का पेपर ला के दे दो कि तू ये पेपर करके बता दे, पेपर कर पहले फिर बता Cut-off, क्योंकि पेपर इतना आसानी से नहीं होता। जिन बच्चों के मार्क्स आ रहे हैं ना, जिन बच्चों के अच्छे मार्क्स, जिन बच्चों के अच्छे मार्क्स आ रहे हैं दोस्तों, जिन बच्चों के अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, उन बच्चों ने, बहुत सारे बच्चों से मेरी बात हो चुकी है, बहुत सारे बच्चों से बात हो चुकी है, उन्होंने नीट की तैयारी की थी कभी ना कभी, कभी ना कभी नीट की तैयारी की थी बहुत सारे बच्चों ने। और जो बच्चा नीट या मेडिकल या पीएमटी जैसी तैयारी कर लेता है उसका बेसिक बहुत मजबूत हो जाता है, वो सामान्य बच्चे से कई गुना ज्यादा अच्छा हो जाता है। इस वजह से उनके अच्छे मार्क्स आ रहे हैं बहुत सारे बच्चों के। और कुछ बच्चे, कुछ बच्चे ज्यादा जीनियस है, बेसिक बहुत मजबूत है, वो जीनियस है। तो ये बच्चे क्या कर रहे हैं, अच्छे मार्क्स ला रहे हैं। तो ये अच्छे मार्क्स ला रहे हैं तो ला रहे हैं, ये इनकी प्रतिभा है, आप इसको चैलेंज नहीं कर सकते। यदि कोई विद्यार्थी कह रहा है सर मेरे 260 आ रहे हैं, यदि कोई कह रहा है सर मेरे 270 आ रहे हैं, यदि कोई कह रहा है 280 आ रहे हैं, मेरे पास जो कॉल्स आए हैं दोस्तों, मेरे पास कॉल्स आए हैं 260 वाले के भी आए हैं, 260 नंबर वाले, लगभग 7000 8000 बच्चों ने मेरा वीडियो देखा है और बच्चे मुझे लगातार कॉल्स कर रहे हैं। तो 260 वाले बच्चों के कॉल्स भी आ रहे हैं, 270 वाले के कॉल्स भी आए हैं, 280 वाले के कॉल्स भी आए हैं, और एक बच्चा है वो 290 नंबर भी बता रहा है। ये कॉल्स मेरे पास आ रहे हैं। लेकिन ये बच्चे, इन्होंने कभी ना कभी नीट की एग्जाम दी थी, इनमें से वो बच्चे हैं जो वास्तव में अच्छे, बहुत अच्छे कंसेप्ट क्लियर करके बेसिक मजबूत किए हुए बच्चे हैं और जिन्होंने बहुत अच्छी तैयारी की है, बहुत अच्छी, वो बच्चे हैं। लेकिन इन बच्चों की संख्या देखेंगे तो इन बच्चों की संख्या दोस्तों लगभग लगभग 100 के आसपास होती है। बाकी आपके जो पद है, शेष पद, वो शेष पद में सामान्य बच्चे आते हैं और सामान्य बच्चों की Cut-off तो यही रहेगी, यही रहेगी दोस्तों दो सौ, दो सौ पांच से दो सौ दस, दो सौ दस से दो सौ पंद्रह, यही Cut-off रहेगी रे भाई। आपको बिल्कुल भी इधर उधर के चक्कर में नहीं पड़ना, ये Cut-off रहेगी। यदि आप एससी एसटी कैटेगरी में हैं और आपको 35% मार्क्स आ रहे हैं, आप पक्के टीचर हो। यदि आप जनरल के अंदर हैं, ओबीसी के अंदर है, 40% मार्क्स आ रहे हैं और इस स्लैब के अंदर नंबर आ रहे हैं, पक्के टीचर हो। अब बात करें गणित की, गणित वाले विद्यार्थियों की बात करें तो गणित वाले स्टूडेंट्स की मैं बात करता हूं दोस्तों, गणित वाले स्टूडेंट्स की, गणित वाले स्टूडेंट्स बहुत टफ पेपर था दोस्तों, आईआईटी लेवल का पेपर था गणित का पेपर, क्योंकि मेरे बहुत सारे शिक्षक, बहुत सारे साथी शिक्षकगण और बहुत सारे स्टूडेंट जानकार हैं, मैंने सबसे चर्चा की है, अधिकांश के 40% नहीं आ रहे, बहुत रेयर केस है, बहुत रेयर, अधिकांश के 40% नहीं आ रहे और कैटेगरी वालों के 35% नहीं आ रहे। तो भाई साहब गणित वाले ध्यान से सुन लो कि आपके 40% और 35% मार्क्स आ चुके हैं, आप 100% टीचर बन चुके हो। और जब तक ज्वाइनिंग नहीं हो जाती, जब तक नौकरी नहीं लग जाते, तब तक शांत रहो, खामोश रहो और अगली तैयारी करते रहो। जमाना बहुत खराब है।
पता नहीं एग्जाम लास्ट स्टैंड पे जाके कहाँ अटक जाए। तो जब तक ज्वाइनिंग नहीं मिल जाती तब तक आप तैयारी करते रहें, शांत दिमाग से तैयारी करते रहें, अफवाहों में ध्यान बिल्कुल नहीं देवें। आप पक्के टीचर हो, हंड्रेड परसेंट टीचर हो, आपकी Cut-off तो यही रहेगी। और आप भ्रमित क्यों हो रहे हो उसका कारण मैंने आपको बता दिया है। क्योंकि एग्जाम देते ही परीक्षा हॉल से जब हम बाहर निकलते हैं तो हमारा सीना इतना चौड़ा रहता है, इतना गर्व रहता है कि अब की बार तो मैं टीचर बन गया। फिर वहां से चलकर घर पर आते हैं, पांच क्वेश्चन गलत, फिर घर पे थोड़ा सा रिलैक्स होते हैं, पांच क्वेश्चन गलत, फिर जब कोई आंसर की मिलाते हैं पांच क्वेश्चन गलत, और जब आरपीएससी की मिलाते हैं तो पांच क्वेश्चन और गलत। ऐसे कर करा के हमारा जो लेवल है वो वहीं आ जाता है जहां Cut-off जानी होती है। तो जरूरी नहीं है कि हम जो कमेंट देख रहे हैं, जो लोगों से बातें सुन रहे हैं, सब बच्चों के उतने नंबर आ रहे हैं, जरूरी नहीं है। क्योंकि जरूरी है कि आपने वास्तव में आंसर किसे कितने लोगों ने मिलाया है, वो जरूरी है। और जिन लोगों ने मिलाया है, जिनके वास्तव में नंबर आ रहे हैं, उनको डरने की जरूरत नहीं है। मैं आपको मेरे नंबर दे रहा हूं, इन नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, एट नाइन फोर नाइन, इन नंबर पे कॉल कर सकते हैं दोस्तों। <coughs> आप इन नंबर पे कॉल्स कर सकते हैं और बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों हकीकत जान सकते हैं। जो मैं बता रहा हूं वो बिल्कुल देख लेना, बिल्कुल सही होगा। आप टीचर बन चुके हैं, इस कैटेगरी में आ गए तो। और मैंने पहले भी जो परीक्षाएं दी हैं उन सभी परीक्षाओं में जो हम अनुमान करते हैं वही Cut-off जाती है। बस एक प्रतिशत खतरा किससे होता है? एक प्रतिशत खतरा आप जानते हैं दोस्तों किससे होता है? करप्शन से। करप्शन नहीं हुआ हो, ईमानदारी से परीक्षा हुई हो तो हमारी Cut-off ज्यादा नहीं जाती, नॉर्मली जाती है। और नॉर्मल Cut-off मैंने आपको बता दी है, नॉर्मल Cut-off मैंने आपको बता दी है दोस्तों, नॉर्मल Cut-off बता दी है। ये संस्कृत एजुकेशन की Cut-off है और ये जनरल एजुकेशन की Cut-off है। और इस Cut-off का आप देख सकते हैं। तो अभी जो बच्चे, अभी जो स्टूडेंट, अभी जो भावी शिक्षकगण संस्कृत एजुकेशन सेकंड ग्रेड दे रहे हैं, वो संस्कृत सेकंड ग्रेड वाले ध्यान से सुन लो। आपकी जो Cut-off है वो इस Cut-off से इसी अनुपात में ज्यादा रहेगी। जैसे यहाँ बीस नंबर का गैप है तो आप पंद्रह से बीस नंबर इसमें और जोड़ लेना कि आपकी जनरल की जो Cut-off जाएगी, जनरल की जो Cut-off जाएगी वो दो सौ तीस से दो सौ पैंतीस जाएगी, क्योंकि पेपर आसान नहीं आएगा, पेपर ऐसा ही आएगा दो सौ तीस और दो सौ पैंतीस। और आप फिर टीचर बनने का ख्वाब दे सकते हैं। पद भले ही कम हो, लेकिन आपका नंबर यदि दो सौ तीस पैंतीस से ज्यादा आ रहे हैं तो आप टीचर बनोगे। डिपेंड करता है हमारी परसेंटेज Cut-off पर। Cut-off हमारी रहती है पेपर के लेवल पर, और पेपर का लेवल दोस्तों ज्यादा नहीं रहेगा, पेपर का लेवल बिल्कुल सामान्य रहेगा। आप हंड्रेड परसेंट टीचर बन चुके हैं, इस लेवल में आ चुके हैं तो। और अभी आपको करना क्या है, हाय हुल्लड़ नहीं करना, इधर उधर की बातों में ध्यान नहीं देना, शांत रहकर तैयारी करना है। जब तक नंबर नहीं आ जाता तब तक आपको किसी को ये नहीं कहना है कि मेरे अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, मैं टीचर बन गया, ये नहीं कहना है। क्यों? क्योंकि आपको पता है, रिकॉर्ड उठा के देख लो, भर्तियां पता नहीं कहां से कहां अटक जाती हैं। लोग कहने वाले और सुनने वाले पूछ पूछ के सवाल जवाब कर करके सुनना कर देंगे आपको। इसलिए कहीं आपको किधर भी डाइवर्ट नहीं होना, इधर उधर की बातों में ध्यान नहीं देना और अपने लक्ष्य को फोकस करके लगातार पढ़ना है। टीचर बनना इतना आसान नहीं है। दुनिया की सबसे अच्छी नौकरी शिक्षक की नौकरी है, छह घंटे की नौकरी, और हम बच्चों का भविष्य बनाते हैं, हम बच्चों को पढ़ाते हैं जी जान से, तो बहुत अच्छी नौकरी है, बहुत गर्व की नौकरी है। सभी को मेरी तरफ से पहले ही जो इस कैटेगरी में अच्छे नंबर आ रहे हैं, बहुत बहुत शुभकामनाएं। भगवान आप सभी को क्या दे, एक अच्छा शिक्षक का पद, और आप उस शिक्षक के पद को बहुत ही बेहतरीन तरीके से निभाएं। आप की ये भर्ती ये सही तरीके से पूरी हो, किसी प्रकार की रोक नहीं आए और आप 15 अगस्त 2023 सरकारी स्कूल में मनाएं, ऐसी मैं आपसे दोस्तों कामना करता हूं। मिलेंगे हम फिर अगली क्लास में इसी चैनल पे। और आप यदि मेरी बातों से सहमत हैं, आपको मेरी चीजें अच्छी लगी हैं, तो चैनल को दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। रीट के लिए, सेकंड ग्रेड के लिए और फर्स्ट ग्रेड व्याख्याता के लिए बिल्कुल समर्पित चैनल है। मेरे पढ़ाए हुए लाइन टू लाइन क्वेश्चन आते हैं टीचर भर्ती परीक्षा में, चाहे वो सेकंड ग्रेड हो, चाहे फर्स्ट ग्रेड हो, चाहे रीट हो दोस्तों। और एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग मैं चलता हूं, तथ्यों के अनुसार, बिल्कुल फैक्ट के अनुसार हम बातें करते हैं। जय हिंद, जय भारत।